Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Ganga तट पर स्थित भरतखंड का ऐतिहासिक धरोहर भरतखंड का पक्का आज मिटने के कगार पर है। कभी इसे देखने के लिए देश विदेश के लोग पहुंचते थे। उस जमाने में इसे लोग भरतखंड नहीं वटखंड के नाम से जानते थे। जाह्नवी के तट पर यह धरोहर स्थित है। यह भरतखंड संपूर्ण जिला के लिए गौरव हुआ करता था, लेकिन इस ऐतिहासिक धरोहर को बचाने और इसके जीर्णोद्धार के प्रति किसी तरह की पहल नहीं हो रही। जानकारों की माने तो सैकड़ों वर्ष पूर्व मध्य प्रदेश के तरौआ निवासी राजा बाबू बैरम सिंह ने मुगलकालीन कारीगर बकास्त मियां के हाथों बावन कोठरी तिरपन द्वार का निर्माण करवाया था। इस खूबसूरत महल के प्रांगण में एक चमत्कारी मंडप और सुरंग का निर्माण भी करवाया गया था। जानकार बताते हैं कि इस कारीगर के नेतृत्व में तत्कालीन मुंगेर जिला के खगड़िया अनुमंडल में भरतखंड इस कारीगर के नेतृत्व में तत्कालीन मुंगेर जिला के खगड़िया अनुमंडल में भरतखंड का पक्का, भागलपुर जिला के नारायणपुर बिहुपुर स्थित नगरपाड़ा का कुआं और मुंगेर का किला कारीगरों ने बनाया था। लोग इस ऐतिहासिक धरोहर को क्षेत्र के लिए गौरव मानते हैं। जानकारों के मुताबिक भरतकुंड के ऐतिहासिक भवन के प्रांगण में बने चमत्कारी मंडप के चारों खंभों पर चोट करने पर अलग अलग तरह की मनमोहक आवाज़ सुनाई देती है। इतना ही नहीं, कारीगरों द्वारा बनाए गए सुरंग से राजा बाबू बैरम सिंह की रानी साहिबा गंगा स्नान करने प्रतिदिन जाया करती थी। इधर नगरपाड़ा गांव में कारीगरों द्वारा एक विशाल कुआं का निर्माण किया गया। इस कुएं की भी अलग ख्याति थी। वहीं दूसरी ओर मुंगेर के किला की बनावट, रक्षात्मक मुख्य द्वार निर्माण और किला के चारों ओर गंगा नदी की जलधारा के प्रवाहित होने का दृश्य आज भी आकर्षण का केंद्र है।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.